मा बनने का एहसास बहुत ही खास होता है हर मा की ये ख्वाहिश होती है कि वो मा बने और उनके घर में किलकारिया गुझे और जब एक मा का ये सपना साकार होता है तो यकीन मानिए उनकी चहरे की खुशी देखती ही बनती है वो तो खुशी से पागल हो जाती है और फिर ये कहती है आज मैं उपर आसमा नीचे आज मैं आगे जमाना है पीछे पर हमारी मॉली के साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं है कलस के सीरियल सिलसिला बदलते रिष्टो कामे जब मॉली को पता चला कि वो प्रेगनेंट है और मा बनने वाली है तो ये सुन कर उसके चहरे पर 12 बज गये उसके चहरे के तो रंगी उड़ गये और भगवान जूटना बुलवाय मुझसे मॉली का चहरा फूलू की तरह मुर्जा गया ये दुनिया की पहली ऐसी मा है जो मा बनने की खुशी से खुश नहीं है वही दूसरी तरफ मॉली भले ही खुश नहीं है लेकिन अपने होने वाले बच्चे के लिए वो खुद का बहुती अच्छी तरीके से ध्यान रख रही है तब ही तो वो प्रॉपर डाइट फॉलो कर रही है जम कर खाना पीना खा रही है ताकि उनका आने वाला बच्चा स्वस्थ और सुदर हो पर ये क्या बात हुई मॉली खुश मी नहीं है और अपने होने वाले बच्चे के लिए खुद का इतना खयाल भी रख रही है आखिर बात क्या है ये सोच सोच कर मैं तो चार रोटी की जगा तीन रोटी खाने लगी पर समझ में नहीं आया कि आखिर माजरा क्या है प्रेगनेंसी की खबर सुनकर मौली के चेहरे का ये क्या हाल हो गया फिलाल अब देखना ये है कि क्या होगा जब कुनाल को पता चलेगा कि मौली मा बनने वाली है क्या कुनाल नंदनी से तोड़ देगा अपना रिष्टा क्या कुनाल और नंदनी की शादी नहीं हो पाएगी क्या मौली की प्रेगनेंसी से कुनाल लटाएंगे मौली की जिंदिगी में ये सारी अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो कीजिए और पाईए अपने फेवरिट ट्रीवी शो से जोड़ी हर खबर सबसे पहले वैसे ये खबर आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट्स के जरीए जरूर बताएं